आखरी दिनों में भी घर के अंदर बहुत बड़ी लड़ाई जो है हुई है वो भी अभिशेक और मनारा और अरुन के बीच में जहां पर अभिशेक जो है एक बार फिर से मनारा चोपड़ा की फैमली के उपर गए फैमली के बारे में काफे सारी बाते बोली हैं ये बात जो ह वो मुनावर और अंकिता के साथ तो बात कर रहे हैं पर देखा जाए तो आज सुभा से जो है अरुन और मनारा के साथ अच्छे से बात तक नहीं की इवन अरुन और मनारा ने भी जो है अभी शेक से अच्छे से बात नहीं की है अब ये दोनों बात कर रहे हैं और ये दोनों ही बोल रहे हैं कि ये कैसा इंसान है बात करने जाओ तो बैबै करके मूँ पे आ जाता है और सब गंद जो है वो बस उगेड़ देता है डाल देता है मूँ पे और इसको ना घमंड है बहुत जादा मनारा बोलती है कि इसको क्या जरूरती मेरी फैमिली के उपर आने के लिए क्या क्या सब चीजे बोल रहा था मुझे मेरा मैं दिखा रहा था कि ये कैसी है ये सब चीजे बताना चाहता है ये सब चीजे दिखाना चाहता है इसको बहुत ज़दा घमंड है इसको ना बात करने का तरीका नहीं है इसको ना घमंड हो गया कि मैं बहुत ज़दा फेमस हो गया मैं को फेम मिल गया है ये हो गया है वो हो गया है अगर इसके हालत यही रही ना तो अगर इसको fame भी मिला है ना तो इसके बोलने के ढंग पे ना वो fame जो है इसके हाथ से चला जाएगा बोलने को तो मैं भी बोल सकते थी पर अब मुझे लास्ट के दिनों में जो है लडाई नहीं करनी है मुझे नहीं इसके मू लगना है पर ये बहुत गंदा बोलता है ये बाते जो है अरुन और मनारा चोपड़ा करते हुए नजर आए अब पता नहीं बिग बॉस आप लोगों को ये लडाई दिखाएंगे या नहीं दिखाएंगे क्योंकि अगर देखा जाये तो कल के एपिसोड में अभिशेक और मुनावर की लडाई हुई थी बरतनों को लेके जिसके बारे में मैंने परसो आप लोगों को बताया था पर बिग बॉस ने जो है वो पूरी की पूरी लडाई ही कट कर दी और थोड़ा सा आगे का दिखा के सीधा जर्नी वीडियो से स्टार्ट किया एपिसोड अब ये लडाई दिखाई जाएगी या नहीं दिखाई जाएगी भई इसकी गैरंटी तो कुछ नहीं है पर ऐसा क्योंकि मनारा और अरुन जो है इसके बारे में बात करते हुए नजर आ रहे हैं और उनका कहना ये है कि चलो ठीक है मैंने नाम नहीं कमाया होगा यहां पर पर मैंने नाम गवाया भी नहीं है यहां पर इसी के साथ मैं लेती हुँ जासत नमस्कार